तो हलो गैस कैसे हूँ आप लोग मैं युवराज आप सभी का इस नए वीडियो में स्वागत कता हूँ तो यहाँ पर गैस Redmi Note 4 के लिए MIUI 12 का एक Stable Port जो हो आ चुका है तो आज के वीडियो में गैस मैं आपको इसका रिव्यू करके दिखाने वाला हूँ इसको कैसे फ्लेस करना है इसके इंदर आपको क्या-क्या नए फीचर मिलने वाला है इसके इंदर आपको क्या-क्या नए चैंजिस मिलने वाला है और सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो वीडियो को स्टार्ट करने से भिले गाइस अगर आपने हमारी चैनल अभी तक सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना है तो चलिए फ्रेंज स्टार्ट कर दे हमारा वीडियो, जैसे कि आप यहाँ पर देखी सकते हैं, मैंने अपने Redmi Note 4 पर इसको इंस्टोर कर लिया है, तो सबसे फिले तो मैं आपको इसका About Phone दिखा जिता हूँ, इस Rome के बार में थोड़ा सा बता जिता हूँ, उसके बाद इसमें आपको क्या-क्या फीचर वगरा मिलेंगे, ओ भी मैं आपको बता दूँगा, तो अगर गाइस हम बात करते हैं, इसके MIUI वर्जिन के, तो यहाँ पर MIUI 12.0.1 का सपोर्ट आपको मिल रहा है, यह मी ग्लोब के तरफ से मिल रहा है, यानि कि इसके अंदर आपको Global Language का तो यहाँ पर गैस, अगर हम बात करते हैं, Android वर्जिन के तो यह आपको Android 5 में मिल जाता है, तो जो भी फीचर आपको Android 5 के साथ मिलते हैं, ओ सभी फीचर भी आपको इसके साथ मिल जाएंगे, उसके बाद यहाँ पर दूसरी चीज़ों के बात करते हैं, तो यहाँ पर Secret badge आ आपको बता देता हूँ, इसके अंदर आपको क्या-क्या खास जो हो मिल जाता है, तो यहाँ पर सबसे बिले तो इसको China Room से एक बात अलग करती है, कि इसके अंदर आपको region का support मिल जाता है, यहाँ पर setting में आपको देखने को नहीं मिल जाता है, जब आप इस room को setup करेंगे, तो आपको region का option देखने को मिल जाता है जो भी region आप select करते हैं वो ही same आप region use कर सकते हैं उसके बाद यहाँ पर language support की बात करें तो यहाँ पर आपको almost यहाँ पर 50 language का support मिल जाता है तो यहाँ पर आप देखे सकते हैं यह सभी language जो हो आपको China beta room के अंदर या फिर बाकी दूसरी room की अंदर जो हो देखने को नहीं मिलती है तो यहाँ पर यह सभी language जो हो आपको इस room के साथ मिल जाएंगी उसके बाद गाईस इसका जो theme manager उसमें भी आपको update देखने को मिलता है यहाँ पर आपको एक icon का अलग से ही tape देखने को मिल जाता है इसके मदद से directly आप कोई भी icon पर एक है उसको download कर सकते हैं इसके लिए आपको full theme package को download करने के जरूरत नहीं है तो directly यहाँ से आपको सिर्फ इसका जो icon पर एक है उसको select करना है यहाँ से download करना है उसके बाद यहाँ पर आपको theme component में आके यहाँ से आप उसको apply कर सकते हैं तो यह एक नया option आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है बाकि यहाँ पर guys अगर हम बात करते camera की तो camera के अंदर भी आपको एक नया feature देखने को मिलता है नया option देखने को मिलता है यहाँ पर आपको water mark का option देखने को मिल जाता है तो आप जो भी picture वगरा click करेंगे तो यहाँ पर आपको redmi note 4 का एक water mark जो हो देखने को मिलेगा तो यह एक नया changes इसके अंदर add किया गया है बाकि यहाँ पर दूसरे changes की बात के तो यहाँ पर note question light में एक नया option देखने को मिलता है यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे ही आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर button light को कितनी दियर तक आपने रखना है उसका option यहाँ पर आपको दिया गया है अगर आपको इसका full channel लोग जो हो पढ़ना है तो आपको description में मिल जाएगा तो वहाँ जाकर आप इसका full channel लोग भी पढ़ सकते हैं अब ही guys हम बात कर लेते हैं इस room के साथ आपको क्या-क्या bugs जो हो देखने को मिल सकते हैं तो यहाँ पर guys कोई भी majorly आपको bug देखने को नहीं मिलेगा यानि कि इसको आप daily use के लिए install कर सकते हैं आपको कोई भी problem देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पर बस एक ही problem है इसका जो portrait mode वर्क नहीं करता है stock camera है उसके इंदर आपको portrait mode का support मिल जाता है पर यह work नहीं करता है अगर आपको portrait mode से कोई भी picture वगरा click कर नहीं है तो आप G game का use कर सकते हैं उसके बाद guys अगर हम बात करते हैं battery and performance की तो performance में थोड़ा सा यहाँ पर आपको लेग देखने को मिल सकता है क्योंकि अभी तक MIU8 will पूरी तरह से stable नहीं हुआ है तो यहाँ पर आपको control panel या फिर कुछ apps में आपको थोड़ा सा lagging का problem हो सकता है बाकी यहाँ पर दूसरा कोई भी आपको lagging का problem नहीं होगा और battery backup की बात करें तो अगर आप कोई साभी अच्छा वाला kernel इस रोम के साथ use करेंगे तो आपको battery backup में भी कोई भी परेशानी आने वाले नहीं है अब यहाँ मैं आपको यह बताता हूँ किस तरीके से आप इसको install कर सकते हैं तो सबसे तो इसका जो रोम फाल है उसको आपने description से download कर लेना है उसके बाद यहाँ से आपको power off करना है और कर देना है इसको reboot to recovery so यहाँ पर गाईस हम आ गए है recovery में यहाँ पर मैं orange fox recovery का यूज कर रहा हूँ अगर आप चाहे तो इसको भी description से download कर सकते हैं सबसे लतो आपका जो भी data है WhatsApp है Facebook है उन सभी का यहाँ से आपको backup बना लेना है backup बन जाने के बाद आपको यहाँ पर tell with system vendor data इन सभी को आपने इस तरीके से select करके इसको wipe कर देना है जैसे हम दूसरी रोम को install करते हैं वैसरी इस रोम का भी same process है तो आपको उसी तरीके से इस इसको भी install करना है जैसा ही यह wipe हो जाता है उसके बाद यहाँ से आपको रोम के जो zip file उसको यहाँ से अपने flash कर देना है तो लिजी हमारा जो रोम है वह भी flashing start हो चुका है तो इसी तरीके से आप इस रोम को install कर सकते हैं आसा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपके कोई भी सवाल है इस वीडियो को रिगार्डिंग तो आप हमें comment section में बता सकते हैं तो वहाँ पर मैं लागा है तो वीडियो को like कीजिएगा comment कीजिएगा share कीजिएगा साथ ही साथ गैस ऐसे और भी नए वीडियो के लिए आप हमारी चैनल को subscribe भी कर सकते हैं कर venक हुआए हमारी टाना धर खदया हैं